Hello everyone, welcome to this video and my name is Aman Trivedi. So ये इस video सीरीज में हम लोग पढ़ रहे हैं vocabulary from new from our Word Power Made Easy. Word Power Made Easy के काफ़ी सेशंस हमने पहले भी कर लिए, कुछ सेशंस हमारे नए हैं तो उनको हम लोग इस video सीरीज में कवर कर रहे हैं। ठीक है, अगर आपने टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो ज्वाइन कर लीजिए, और अगर आप एप्लीकेशन पे इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप एप्लीकेशन में पेड क्लासेस में जाएंगे। एप्लीकेशन में आप पेड क्लासेस में जाएंगे तो आपको वहाँ पे एक कोर्स दिखेगा इंग्लिश का, इसमें आप जाएंगे, डिटेल्स में व्यू डेमो में जाएंगे, इंग्लिश वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे फर्दर इसमें जाएंगे तो यहाँ पे आपको vocabulary का सेक्शन दिखेगा, इसके अंदर आपको Word Power Made Easy के लेक्चर्स दिख जाएंगे। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं आगे के चैप्टर्स की, तो अगर आपने video को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो आप वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप R B learning dot com website तक पे अभी तक आपने विजिट नहीं किया है तो आप thousands of free test practice कर सकते हैं R B learning dot com website से। There are multiple test which are given there and which are free of cost, आप उन्हें प्रैक्टिस कर सकते हैं। ऑफिसर्स बैच में एनरोल नहीं किया है तो कर सकते हैं। मैथ्स, इंग्लिश, रीजनिंग, ये सारे सब्जेक्ट्स आपको मिल जाते हैं यहाँ पर, एक ही पैकेज के अंदर सब कुछ मिल जाता है। एक ही पैकेज में आपको सारे वीडियोज, सारे चैप, सारे चैप्टर, सारे सब्जेक्ट्स के पीडीएफ, आपको डेली टारगेट्स, टेलीग्राम, एवरीथिंग आपको यहाँ पे मिल जाता है। इसके अलावा इंग्लिश का बैच है जिसमें आप एनरोल कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं तो आप पर्टिकुलरली इंग्लिश के बैच में एनरोल कर सकते हैं। इसके अलावा there are multiple other playlist हमारी हैं, जैसे कि ग्रामर का crash course, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप ये देख सकते हैं। इसके अलावा भी कई सारे हमारे कोर्सेज हैं जिनमें आप एनरोल कर सकते हैं। ठीक है, पिछले video में हमने जो vocabulary पढ़ी थी एक बारी हम क्विकली उसका रिवीजन करेंगे और उसके बाद हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे। तो कल के सेशन में हमने 21 से शुरू किया था origin and related words. तो जो जो वर्ड्स हमने पढ़े थे एक बारी क्विकली उनका रिवीजन कर लेते हैं और उसके बाद आगे बढ़ते हैं। हमने रूट वर्ड पढ़ा था एक्वस। एक्वस का मतलब मैंने बताया था इक्वल, इक्विटी, इक्विटी का मतलब हो जाता है लैक ऑफ फेवरेटिज्म, किसी का फेवर नहीं करना और सबको बराबरी का अवसर प्रदान करने के सेंस में आता है। इसके अलावा इनइक्विटी बताया था तो वो इनजस्टिस और इनफेयरनेस के सेंस में हो जाता है, जो फेयर नहीं है, इनजस्टिस हो रही है। इनइक्विटी, इनइक्विटी का सेंस मॉरल कंडक्ट में भी आ जाता है कि आपका बिहेवियर बहुत ऑफेंसिव है, आप गलत तरीके से व्यवहार कर रहे हैं, उस सेंस में भी आ जाता है। इसके अलावा इक्विनॉक्स बताया था जिसमें दिन और रात बराबर समय के होते हैं। नॉक्टर्नल बताया था जिसका मतलब रात्रिचर हो जाता है। इक्वानिमिटी बताया था, equanimity aplomb, equipoise, calm, compose, tranquillity, उस सेंस में बताया था, दिमाग की शांति, कामनेस। इक्वेबिलिटी बराबर बैलेंस के सेंस में आ जाता है। इसके अलावा इक्वेटर पढ़ा था, इक्वेटर सभी जानते हैं इक्वेटर क्या होता है। इसके अलावा हमने equation, everybody knows what is equation. इसके अलावा हमने इक्विडिस्टेंट पढ़ा था, एक ऐसा बिंदु जहां से सारी डिस्टेंस बराबर होती है, इक्विएंगुलर एंगल बराबर होता है और इक्विवेलेंट बराबरी के सेंस में ही आ जाता है। पेडेस्ट्रियंस मतलब होता है जो पैदल चलता है, ऑन फुट बोला जाता है। इक्वेस्ट्रियन मतलब जो घोड़े से चलता है, इक्वेस्ट्रियन वुमेन के लिए हो जाता है, इक्वाइन घोड़े से रिलेटेड हो जाता है आपका।
इक्विवोकल मतलब हो जाता है कि ऐसा व्यक्ति जो who is giving a good reason to be doubted और जिसपे uh, संशय हो सकता है, ऐसी बात कर रहा है वो, ठीक है। इसके अलावा वॉक्स पॉपुली मैंने बताया था, वॉक्स पॉपुली मतलब वॉइस ऑफ पीपल, Vociferous मतलब होता है बहुत पुरजोर तरीके से अपनी बात को रखने के सेंस में, वोकल मतलब आवाज, वोकलिस्ट होता है जो आपका सिंगर होता है उसे वोकलिस्ट कहते हैं। इसके अलावा वोकलाइज वर्ब हो जाती है इसी की हमारी। इसके आगे आगे वर्ड्स हमने पढ़े थे जिसमें हमने पढ़ा था टिटलेट। टिटलेट का मतलब मैंने आपको बताया था किसी को सेक्सुअली अराउज करना, टिटिलेट करना, किसी को मेस्मराइज करना और आ, मतलब चाहे सेक्सुअली आप टिटिलेट करो, किसी को अराउज करो या मेंटली बहुत ज्यादा उसे प्रभावित करने के सेंस में भी आ जाता है। कॉम्प्लीमेंट, किसी को कॉम्प्लीमेंट देना, किसी की तारीफ करना। एडुलेशन मतलब बिल्कुल फ्लैटरी पे उतर आना और चापलूसी करने लगना एक प्रकार से। इसके अलावा प्रोस्क्राइब मतलब जो चीजें आपको नहीं करनी है, प्रेस्क्राइब मतलब जो आपको करनी है, स्क्राइब मतलब जर्नल मतलब मैंने बताया था लिखने से रिलेटेड हो जाता है, प्रोस्क्राइब जो चीजें आपको मना करा गया है लॉफुली करने से। इसके अलावा डिस्क्राइब मतलब डी मतलब डाउन होता है, तो डिस्क्राइब मतलब लिखा हुआ, डिस्क्राइब करना डिस्क्रिप्शन के सेंस में आ जाता है। इसके अलावा subscribe, everybody knows what is subscribe. इसके आगे बढ़ते हैं और हमारा अगला वर्ड हो जाता है मैन्यूस्क्रिप्ट। मैन्यू मतलब हैंड और मैन्यूस्क्रिप्ट मतलब होता है हस्तलिखित। इसके अलावा अगला शब्द हो जाता है हमारा स्क्रिप्चर्स, आपको पता है रिटर्न स्क्रिप्चर्स जो होते हैं उन्हें कहते हैं। इंस्क्राइब मतलब उकेरने के सेंस में आता है। इसके अलावा पोस्ट स्क्रिप्ट मतलब पीएस जो लेटर के बाद में कुछ वर्ड्स ऐड किए गए हैं। ऑब्वियस जो बिल्कुल क्लियर है, ऑब्वियस है। ऑब्विएट करना मतलब किसी हो रहे काम को रोकने के सेंस में आ जाता है। इसके आगे हमने वर्ड पढ़े थे ट्रिवियल मतलब तुच्छ, बहुत ही इनसिग्निफिकेंट है। मिलिटिस मतलब होता है किसी आ, किसी के अगेंस्ट लड़ना, to fight for a cause etcetera, that is called militis. Militant आ जाता है जो आपके टेररिस्ट होते हैं। Military, everybody knows what is military. इसके आगे हमने वर्ड्स पढ़े थे मैलस। मैलस मतलब होता है खराब, मेलाइन करना, किसी की छवि धूमिल करना, विलीफाई करना, aspersion, cast aspersion, calumny, slur, slander, criticise करना, किसी की छवि खराब करना, उस पर कीचड़ उछलना। मैलेडिक्शन किसी को श्राप देने के सेंस में होता है, इसका एंटोनिम बेनेडिक्शन हो जाता है। मेलाइन का एंटोनिम बिनाइन हो जाता है। मैलेवोलेंट जो बुरा चाहता है, वॉल मतलब होता है विश, मैल मतलब बुरा, तो जो बुरा चाह रहा है। मैलेफिशिएंट मतलब जो काफी इनएफिशिएंट है, हार्मफुल है, एविल है इंटेंट में। बेनिफिशिएंट मतलब हो जाता है फायदेमंद है। मेलेड्रॉइड मतलब क्लमजी है, ऑकवर्ड है, कॉशी है, जो अच्छे से काम नहीं करता है। मेलिशियस इंटेंशंस हैं, दुर्भावनाएं हैं। इसके अलावा मैलो मैल कंटेंट जो अनसेटिस्फाइड है, person who is discontented. Malpractice कुछ छेड़छाड़ होना, मैल न्यूट्रिशन जिसको न्यूट्रिशन सही से नहीं मिला है। के बाद में हमने बेनाइन पढ़ा था, बिनाइन अच्छा होता है, बेनिग्नेंट अच्छा लाभ का के सेंस में ही हो जाता है। बेनेडिक्शन जो ब्लेसिंग्स दे रहा है एक प्रकार से, बेनिशन ब्लेसिंग्स हो जाएगा। के बाद में हमने पढ़ा था बेनिफैक्टर जो अच्छा कर रहा है, जैसे डोनर है उसे बेनिफैक्टर कहते हैं। बेनिफिशियरी जिसे लाभ मिल रहा है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं डोनेट कर रहा हूं तो मैं बेनिफैक्टर हूं, आपको पैसे में डोनेट कर रहा हूं तो आप बेनिफिशियरी हैं, आप लाभार्थी हैं। बोनस जो एक्स्ट्रा पैसा मिलता है, बॉनमोन एक प्रकार का स्वीट हो जाता है। Bonafide documents, trustworthy documents, actual सही डॉक्यूमेंट्स। फाइड मतलब ट्रस्ट हो जाता है। इनफिडल मतलब हो जाता है person who does not acknowledge your good. इसके अलावा इनफिडेलिटी होता है आपका पार्टनर के साथ में धोखाधड़ी करना, धोखा करना, चीट करना पार्टनर को, ठीक है। अगला आगे के वर्ड्स अब हम पढ़ते हैं। यहाँ तक हमने पिछले video में देख लिया था, यहाँ तक की जो भी जानकारी है आप लोगों ने पिछले video में देख ली थी। अब बात करते हैं आगे की और नेक्स्ट वर्ड्स को हम देखते हैं। तो अगला जो हमारा वर्ड है वो है डिको और डिक्टस। अभी तक जिन लोगों ने video देखा और अगर उन्हें ऐसा लग रहा है कि कुछ भी कराया नहीं, मतलब सब जल्दी जल्दी कर दिया, ये पिछले video में पढ़ चुके थे, तो एक क्विक रिवीजन था सो that आपने जितना पिछले video में पढ़ा वो एक बार रिवाइज हो जाए। आगे का शब्द होता है डिक्टस। डिक्टस का मतलब होता है टू से या फिर कहना, टेल, बताना। ठीक, वर्ड आ गया डिक्टो से बन गया डिक्टेट। तो डिक्टेट का मतलब हो गया जो डिक्टेट करे, रूल एज अ डिक्टेटर। कई सारे अर्थ हैं डिक्टेट के, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आप लोगों को कुछ करने के लिए आदेश दे रहा हूं, तो मैं क्या कर रहा हूं, मैं डिक्टेट कर रहा हूं। इसके अलावा स्कूल में कई बार टीचर्स नोट्स बनवाते थे तो कहते थे कि लिखो I am a student, और आपको मैं मतलब मैं बोल रहा हूं और आप लिख रहे हो, तो दैट इज ऑल्सो डिक्टेशन, बोलने उसको सेंस में आ जाता है, ठीक है। ठीक है, डिक्टेट करना क्या हो जाता है आपका, डिक्टेट करना is a verb, dictate is a verb. Verb में ओ आर लगाएंगे तो कॉमन नाउन बन जाएगी, तो क्या हो जाता है डिक्टेटर। डिक्टेटर के लिए किसके लिए आ जाता है, डिक्टेटर आ जाता है तानाशाह के लिए। डिक्टेटर, ऑटोक्रेट, ठीक है, ऑटोक्रेट का मतलब भी हो जाता है आपका, ऑटोक्रेट का भी मतलब हो जाता है ऑटो मतलब सेल्फ, जो अपने आप में ही शासन कर रहा है उसे कहते हैं। तो a person who behaves in a tyrannical manner, मतलब लोगों पे अत्याचार करना, टिरनी मतलब होता है अत्याचार, टिरनी मतलब हो जाता है अत्याचार करना, तो लोगों पे अत्याचार करना, लोगों को, को नुकसान पहुंचाना, that is dictator, dictation. Dictation क्या हो जाएगी, मैंने बताया, अब ये इसी का नाउन बन गया, एन अथॉरिटेटिव डायरेक्शन और इंस्ट्रक्शन टू डू समथिंग, मतलब मैं बिल्कुल आपको आदेश दे रहा हूं, एक गिलास पानी लेकर आओ, ये डिक्टेशन है, ऑर्डर देना एक तरीके से। दूसरा डिक्टेशन का सेंस, किसी को लिखवा रहे हो, सुलेख लिखवाते थे उसे भी डिक्टे, डिक्टेशन कहते थे। और डिक्टेटोरियल क्या हो जाएगा, डिक्टेटोरियल एडजेक्टिव हो जाता है, इसी से वर्ड बन गया, मतलब ऑफ कैरेक्टरिस्टिक ऑफ डिक्टेटर, जिसमें डिक्टेटर की कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, यानी कि जो तानाशाह तरीके से व्यवहार कर रहा है उसे डिक्टेटोरियल कह सकते हैं, ठीक है। सो डिक्टेट करना मतलब किसी को अथॉरिटेटिव वे में ऑर्डर देना, डिक्टेटर वह व्यक्ति जो तानाशाही कर रहा है, डिक्टेशन ऑर्डर के सेंस में ही आ गया, किसी को लिखवाने के सेंस में भी आता है डिक्टेशन, और डिक्टेटोरियल एडजेक्टिव हो जाता है इसी का, ठीक। प्री मतलब क्या हो गया, बिफोर, ठीक है, डिक्ट मतलब कहना, तो Predict का मतलब क्या हो गया? पहले कहना। प्री मतलब पहले, डिक्ट मतलब कहना, Predict मतलब हो गया पहले से कहना, मतलब फ्यूचर को Predict करना, फोरटेल करना। मेक अ प्रेडिक्शन अबाउट और टेल इन एडवांस या फोरटेल, मतलब आप पहले से किसी के बारे में कुछ बता रहे हैं, आप उसे कहते हैं कि Predict कर लिया, आपने फ्यूचर को Predict कर दिया, आपने फ्यूचर को बता दिया कि कैसा होने वाला है, दैट इज कॉल्ड Predict. ठीक, सिनोनिम हो जाते हैं फोरकास्ट करना, फोरटेल करना। ठीक है, few of us are naturally MB, तो इस पर गलत है। ठीक है, हम ऐसे कह सकते हैं astrologers tell us that they predict future. Astrologers ऐसा बताते हैं कि वह भविष्य Predict करते हैं, पहले से बता देते हैं। ठीक, फोन का मतलब क्या हो गया? साउंड। फोन का मतलब क्या होता है? साउंड। कहीं पर भी फोन वर्ड आता है, फोनेटिक्स, फोन, टेलीफोन, कहीं पर भी फोन वर्ड आता है उसका मतलब होता है साउंड। वर्ड क्या है? डिक्टा। तो इसी से होता है Dictaphone. Dictaphone क्या है? एक प्रकार का tape recorder that records and reproduces dictation, यानी कि आपकी आवाज को रिकॉर्ड करता है और दोबारा से रिप्रोड्यूस करता है। दैट इज कॉल्ड आपका Dictaphone. He walks every day often with the Dictaphone to record his observations. तो पहले चलता था Dictaphone, अभी इसका कोई यूज नहीं है। ठीक, अगला शब्द है हमारा कॉन्ट्रा। कॉन्ट्रा का मतलब क्या है? अगेंस्ट। तो Contradict, कॉन्ट्रा मतलब क्या हो जाता है? अगेंस्ट। डिक्ट मतलब कहना। तो Contradict मतलब किसी की बात के अगेंस्ट कहना, यानी कि किसी बात की बात को काटना या किसी के to make an assertion that is contrary to one made by another, यानी कि कोई ऐसी बात कहना जो किसी दूसरे के के कॉन्टेक्स्ट कॉन्ट्रेरी है, उसके गलत है, कॉन्ट्रेडिक्शन के सेंस में आ जाता है। तो डिसअग्री करना विद समबडी और गेन से, मतलब किसी के अगेंस्ट बोलना, ठीक है, Contradict करना, उसकी बात को काटना, एक प्रकार से डिसअग्री करना। एंटोनिम हो जाएगा agree with, concur with. So no matter what I say you always have to contradict me, मतलब फर्क नहीं पड़ता मैं क्या कह रहा हूं, तुम हमेशा मेरी बात को काटोगे काटोगे, Contradict करोगे, मेरी बात के अगेंस्ट में ही बोलोगे। ठीक है, अगला वर्ड होता है हमारा फैक्ट, रूट वर्ड है फैशियो। ध्यान दीजिए फैशियो, यामाहा का एक स्कूटर आता है फैशियो करके, यमाहा का स्कूटर आता है एक फैशियो। फैशियो का मतलब हो जाता है टू डू या फिर टू मेक, कुछ बनाना या कुछ करना। वर्ड बना फैक्ट्री, ये किससे बन रहा है? रूट वर्ड क्या है इसका? फेशियो। फेशियो मतलब क्या है? बनाना। तो फैक्ट्री क्या होता है? बिल्डिंग और set of buildings for manufacturing of goods, जहां पे चीजें बनती हैं उसे फैक्ट्री कह देते हैं। ठीक, सबको पता है, इसमें कुछ ऐसा एक्सप्लेन करने जैसा नहीं है। अब इसमें जो रूट वर्ड बनता है वो बनता है मैनस मतलब हो जाता है हैंड, फैशियो मतलब हो जाता है बनाना। अब दोनों को मिला लो, मैनस फैशियो मतलब Manufacture. सो मैन्यू मतलब हैंड, फैक्चर मतलब बनाना। So to bring into being by मतलब कुछ बनाने के सेंस में आता है Manufacture करना। ठीक है, to bring into being by combining, shaping और ट्रांसफॉर्मिंग मटेरियल्स, कुछ बनाने के सेंस में Manufacture करना, बनाना उस सेंस में ही आ जाता है। Frame, make, produce. The company manufactures appliances and electronics. ठीक है, इस सेशन, इन सेशंस को आप इसलिए मत देखिए कि इसमें आपको बहुत ज्यादा फैंसी वर्ड्स मिलेंगे, नहीं, फैंसी वर्ड्स हो सकता है ना मिले, लेकिन इन सेशंस को इसलिए जरूर देखिए, इससे आपको रूट वर्ड्स मिलेंगे, तो उससे आपकी जो vocabulary के प्रति बेसिक अंडरस्टैंडिंग है, जो मैं बार बार कहता हूं, वो आपकी डेवलप होगी, आपको समझ आएगा कि वोकैब में जो वर्ड हैं वो कैसे मीनिंग फॉर्म करते हैं। ठीक है, मैन्यू मतलब हैंड, फैक्चर, फैशियो मतलब प्रोड्यूस करना, Manufacture करना। ठीक, हाँ जी। अब Artificial, फेशियल मतलब प्रोड्यूस करना, ठीक है, Artificial मतलब क्या हो गया, आप Artificial बना रहे हो, आप कृत्रिम बना रहे हो कुछ, उसे कहते हैं Artificial मतलब कृत्रिम। ठीक है, making in lacking in natural spontaneous quality मतलब नेचुरल नहीं है, प्राकृतिक नहीं है, Artificial है, कृत्रिम है, आप, आपके द्वारा, ह्यूमन के द्वारा बनाया गया है। So affected, assumed, bogus, artless, genuine, natural antonym हो जाएंगे। Their artificial smiles did not make us feel very welcome. उनकी, अब देखो यहां पर जब बात हो रही है Artificial स्माइल्स, तो इसका मतलब क्या हो गया, उनकी जो स्माइल्स थी वो नेचुरल नहीं थी। देयर Artificial बिहेवियर मतलब उनका जो बिहेवियर था वो नेचुरल नहीं था, सहज नहीं था। तो Artificial इस सेंस में आ जाता है। Artificial मतलब लैकिंग इन नेचुरल, नेचुरल नहीं है। ठीक है, अगला वर्ड है हमारा Volo. Volo का मतलब होता है टू विश, इच्छा। ठीक, वर्ड क्या बना, Voluntary. Volo मतलब इच्छा, Voluntary मतलब अपनी इच्छा से, अपने इच्छा से। तो Voluntary किया, Voluntary रेगुलेशंस है मतलब डन, मेड और given with one's own free will, यानी कि अपनी इच्छा से कुछ कार्य करते हो तो दैट इज कॉल्ड आपका Voluntary. अपनी इच्छा से किया गया कार्य क्या है, Voluntary है।
सिनोनिम क्या हो जाते हैं? फ्री विल या फिर सेल्फ इम्पोज्ड, ठीक। एंटोनिम क्या है? कोज्ड और कंपेल्ड, ठीक, यानी कि किसी को फोर्सफुली या फोर्सफुली तरीके से करना। तो the agency is voluntary and not run for profit, यानी कि एजेंसी जो है वो अपनी इच्छा से रन की जाती है, Voluntary तरीके से रन की जाती है, कोई प्रॉफिट के लिए नहीं रन की जा रही है, ठीक है, क्लियर। अब Voluntary से ही, Voluntary मतलब Volo मतलब विश, इन मतलब नॉट, तो इनवॉलेंट्री मतलब आपकी इच्छा के बगैर हो जाएगा। जैसे इनवॉलेंट्री ACTIONS, ठीक, छींक आना इनवॉलेंट्री एक्शन, मैं नहीं भी चाहूँगा लेकिन अगर छींक आ रही है तो मुझे छींकना पड़ेगा, ठीक है। मेरी आँखों का ब्लिंक करना, ये कि इनवॉलेंट्री एक्शन, मैं नहीं भी चाहूँगा तो अपने आप आँखें ब्लिंक हो जाएँगी। तो इनवॉलेंट्री, नॉट मेड और डन विलिंगली और बाय चॉइस, यानी जो इच्छा के विरुद्ध करी गई, बिना इच्छा के करी गई। इन मतलब नॉट, Voluntary मतलब विश, बिना मन, आपने कुछ चाहा नहीं बट वो ऐसा किया गया रहा है। कोज्ड या फिर फोर्स्ड, फोर्सफुली तरीके से, एंटोनिम डेलिबरेट या फ्री विल, जानबूझ के सेंस में आ जाएगा। तो ब्रीदिंग इज इनवॉलेंट्री, यानी कि हम सांस लेते हैं, ये इनवॉलेंट्री एक्शन है, अपने आप हो जाएगा अगर आप नहीं भी चाहोगे तो भी। इसी से वर्ड बनता है वॉलंटियर करना, यानी वॉलंटियर फॉर मी, ठीक है, वॉलंटियर वर्ब भी होता है, ठीक है। सो वॉलंटियर का मतलब होता है कि आप मेरे लिए फ्री में कार्य कर सकते हैं। वॉलंटियर मतलब हो गया फ्री में किसी के लिए कार्य करना। तो डन, मेड और given with one's own free will, आप अपनी इच्छा से कुछ कार्य करते हैं तो उसे हम वॉलंटियर कहते हैं, ठीक है। सिनोनिम हो जाएगा फ्री विल या फिर सेल्फ इम्पोज्ड। एंटोनिम कंपेल्ड या फोर्स्ड, यानी जानबूझ के किसी से करवाना, ठीक। हाँ जी, वॉलिशन, अब इसी से वर्ड है वॉलिशन। Volo का मतलब विश, वॉलिशन बन गया, टी आई ओ एन लग गया, नाउन हो गया। वॉलिशन मतलब हो जाता है द एक्ट और power of making one's own choices और डिसीजन। वॉलिशन मतलब हो जाता है आप अपनी इच्छा, अपनी चॉइसेस या फिर अपनी चॉइसेस और अपने डिसीजंस को रखना, दैट इज कॉल्ड वॉलिशन। सिनोनिम हो जाएगा अकॉर्ड, ऑटोनॉमी और choice. Oftentimes the dialect we speak is completely beyond our volition, यानी कि कई बार जो हम बोलते हैं वो कई बार हमारी इच्छा के बिल्कुल विरुद्ध होता है, बियॉन्ड मतलब हम अपनी चाहते हुए नहीं चाहते हुए भी वो चीजें बोल जाते हैं, दैट इज कॉल्ड वॉलिशन, ठीक है। सो वॉलिशन का मतलब हो जाता है द एक्ट और power of making one's own choices और डिसीजन, ठीक है। सो वॉलिशन मतलब अपनी इच्छाओं को रखना एक तरीके से।
वॉलंटरीली इसी का एडजेक्टिव है, ठीक है, मतलब अपने वॉलंटरीली आपने कुछ कार्य किया है, मतलब ये पूरा मीनिंग गलत दिया हुआ है, ठीक है, ये हटा दो, गलत है, ठीक है। वॉलंटरीली का मतलब होता है कुछ अपनी फ्री में आपने कोई कार्य करना। I did it voluntarily मतलब अपने मन से किया है, वो कोई फोर्सफुली नहीं किया, अपने मन से इच्छा, अपने मन से कर दिया, उस सेंस में आ जाता है, ठीक है। अगला वर्ड है हमारा प्लैक। प्लैक मतलब हो जाता है P L A C, plaque मतलब होता है टू प्लीज, किसी को खुश करना, किसी को अपीज करना, किसी को काम करना, शांत करना, किसी को शांत करने के सेंस में आता है। वर्ड आता है हमारा प्लैकेट। प्लैकेट क्या है? वर्ब है, मतलब क्या हो जाता है? Caused to be more favourably inclined, gain the good will of somebody, ठीक है, मतलब किसी को शांत करना, प्लेकेट द चाइल्ड मतलब किसी को शांत करना, अपीज करना, एसुआज करना, कंसिलिएट करना, किसी को काम करना, ठीक है। प्लेकेट द चाइल्ड, बच्चा यदि रो रहा है तो उसके लिए आप कह सकते हो प्लेकेट द चाइल्ड, यानी कि बच्चे को चुप कराओ, शांत कराओ, ठीक है। सो प्लेकेट का मतलब होता है किसी को शांत कराना, ठीक। एंटोनिम हो जाएगा एंगर, एनरेज और incense. He smiled trying to placate me, यानी कि वो स्माइल कर रहा था मुझे शांत करने के लिए। अगर आप गुस्से में हैं तो आपको शांत करने के लिए। प्लेकेशन नाउन्स है, प्लेकेटरी आपका भी इसका नाउन बन जाता है, ठीक है, क्लियर। सो प्लेकेट मतलब टू काम समबडी ये हो जाएगा, ठीक है। अब इसी में वर्ड होता है I am लग जाए किसी के आगे या इन लग जाए, इसका मतलब हो जाता है नॉट, ठीक। वर्ड क्या बना, अगर किसी में एबल लगता है तो वो बनता है एडजेक्टिव, प्लैक मतलब शांत करना, इम मतलब नॉट, तो Implacable, एबल मतलब योग्य, तो Implacable मतलब जिसे शांत नहीं किया जा सके, तो इनकैपेबल ऑफ बीइंग प्लेकेटेड यानी जिसे शांत नहीं किया जा सकता है उसे कहते हैं Implacable, ठीक है। एंटोनिम हो जाएगा एडामेंट बिहेवियर है, एडामेंटाइन बिहेवियर है, ठीक। एंटोनिम हो जाएगा एक्विसेंट, बात मानना, अग्रीएबल जिसे शांत किया जा सके। The government faces implacable opposition on the issue of nuclear waste, यानी कि गवर्नमेंट जो है Implacable, गवर्नमेंट जो है Implacable ऑपोजिशन फेस कर रही है on the issue of nuclear waste. Nuclear waste पे अपोजिशन जैसे अभी भी राइट नाउ क्या है, संसद में आ, एक प्रकार से मिसक्रिएंट्स घुसा है कुछ तरीके से, सिक्योरिटी में ब्रीच हुआ, तो अपोजिशन क्या है, Implacable है, जिसे शांत नहीं किया जा सकता, ठीक है, विच कैन नॉट बी प्लेकेटेड, ठीक। अगला वर्ड है हमारा placid, it's very important word. Placid मतलब हो जाता है शांत, ठीक है, प्लैसिड मतलब शांत, ठीक। स्टोइक बिहेवियर, ठीक है, प्लेसिड स्टोइक मतलब हो जाता है एसेटिक, ठीक है, मतलब फ्री फ्रॉम इमोशनल और मेंटल एजिटेशन। जो शांत है दिमाग में उसे फर्क नहीं पड़ता, दुख परेशानी हो कुछ भी हो, वो शांत ही रहता है, उसे कहते हैं प्लेसिड, काम। स्टोइक बिहेवियर मतलब चाहे बहुत विपत्ति आ जाए तो भी शांत, बहुत अच्छा हो जाए तो भी शांत, ठीक। सिनोनिम हो जाते हैं काम, कलेक्टेड और कंपोज्ड। एंटोनिम हो जाएँगे डिस्टर्ब्ड और flustered. I want to visit a placid lake, मतलब मैं शांत जगह में विचरण करना चाहता हूं, ठीक है। नाउन हो जाएगा प्लेसिडिटी। ठीक, अगला वर्ड है हमारा कॉम। कॉम रूट वर्ड जब भी आएगा तो उसका मतलब होता है कॉम या फिर कॉन, तो इसका मतलब होता है विद, ठीक है। वर्ड क्या बना? Complacent. कॉम मतलब विद, प्लैकेट मतलब शांत होना, तो Complacent मतलब हो गया कि आप Complacent हैं यानी आप शांत हैं, मतलब आप संतुष्ट हैं, ठीक है। हैविंग और शोइंग लैक ऑफ इंटरेस्ट और कंसर्न, Complacent बिहेवियर मतलब आपको अब फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है, आप बहुत ही संतुष्ट किस्म के व्यक्ति हो गए। फॉर एग्जाम्पल आप लोग एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, अब आप लोगों का कल को सिलेक्शन हो जाए, ठीक है, बढ़िया बढ़िया पोस्ट मिल जाए, जिसको जो चाहिए वो मिल जाए, और फिर आप ना Complacent हो जाए, आप अब आपको जीवन में और कुछ नहीं चाहिए, तो वो क्या होता है Complacent बिहेवियर, यानी कि अब आपका बहुत सी चीजों में इंटरेस्ट नहीं बचा है, you have lack of interest in things, in growing at least in career, तो Complacent उसे कहते हैं, ठीक है। सिनोनिम हो जाते हैं डिसइंटरेस्टेड और इनक्यूरियस। एंटोनिम हो जाएगा वो कंसर्न्ड है, इंटरेस्टेड है। The auditors were taken aback by his complacent response to their findings of fraud. यानी कि ऑडिटर्स जो थे वो काफी आश्चर्यचकित रह गए। टू टेक अबैक मतलब आश्चर्यचकित रहना, कि उनका जो बड़ा ही Complacent रिमार्क था, मतलब they were very least interested and उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ रहा था कि उनका फ्रॉड पकड़ा भी गया है, ठीक है। मतलब ये बिल्कुल इस तरीके का आइडिया है, Complacent है, अब इसे करियर में ग्रोथ नहीं करनी, ठीक है। अगला वर्ड है हमारा डोनो। डोनो का मतलब होता है टू गिव, देना, ठीक है। वर्ड कॉम मतलब विद, तो कंडोन, ठीक है, तो कंडोन का मतलब कौन मतलब हो गया विद, डोन मतलब देना, मतलब जो नहीं दे रहा है, ठीक है। तो to dismiss as of their little importance मतलब कंडोन योर बिहेवियर, एक्सक्यूज करना। He is too quick to condone his friends faults, यानी कि मतलब इग्नोर करने के सेंस में आता है कंडोन करना, ठीक, ध्यान रखेंगे, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड और एसएससी में कई बार पहले भी पूछा गया है ये शब्द, ठीक है। This is not the first time it's being asked, इसको पहले भी एसएससी ने कई बार पूछा है। सिंपल इसका मीनिंग हो जाता है कि accept that that is considered morally wrong और ऑफेंसिव, इग्नोर करना, ठीक है। अप्रूव और sanction something specially with reluctance, कुछ ऐसा जो आप चाहते नहीं थे अप्रूव करना बट आप उसे इग्नोर कर रहे हैं, ठीक है। तो कंडोन मतलब एक्सेप्ट।
something, accept और अप्रूव समथिंग रॉन्ग, ठीक है। आप कुछ गलत हो रहा है उसे आप एक्सेप्ट कर लें, कुछ गलत हो रहा है उसे आप अप्रूव कर लें, दैट इज कॉल्ड कंडोन करना, ठीक है। डोनर मतलब देना, a person who makes a gift उसे डोनर कहते हैं। डोनेट वर्ब हो जाएगा देने की चैरिटी को, डोनेशन नाउन हो जाता है इसी चीज का, ठीक है, clear. Alright, now session number 24 and now we are going to talk about how to talk about various speech habits. हम बहुत कई प्रकार की स्पीच हैबिट्स की बात यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है। तो पहला वर्ड जो मिलता है वो आता है Taciturn, ठीक है। Taciturn का मतलब क्या हो जाता है? Taciturn का मतलब हो जाता है वो who somebody who is very tacit, मतलब जो कम बोलता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस और सिनोनिम्स एंटोनिम्स में एसएससी ने मल्टीपल टाइम से सारे वर्ड्स पूछे हैं। Taciturn मतलब होता है कम बोलने वाला, कम बोलने वाला, ठीक है। Taciturn मतलब हो जाता है कम बोलने वाला, ठीक है। तो tending not to say very much in a way that seems unfriendly, somebody who doesn't talk much, who is very introvert kind of person, ठीक है, who is a little antisocial, reticent मतलब होता है कम बात करने वाला, ठीक। एंटोनिम इसका हो जाएगा communicative, who talks a lot, talkative, voluble, garrulous, extrovert, who talks a lot, ठीक है। Her father was a shy taciturn man, यानी उसके फादर जो थे वो काफी शाय थे और Taciturn आदमी थे, मतलब कम बोलते थे, ठीक। अगला है Laconic, सेम अर्थ रखता है ये भी। Laconic मतलब हो जाता है आपका one somebody who doesn't talk much, ठीक है, जो कम शब्दों का प्रयोग करता है अपनी बातों को कहने के लिए, using only a few words to say something, जो अपनी बात को कहने के लिए कम से कम शब्दों का प्रयोग करता है उसे Laconic कहते हैं, Taciturn, Laconic, ठीक है। Taciturn के सिनोनिम में आप Laconic भी याद रख सकते हैं। ब्रीफ, कॉम्पैक्ट, Taciturn, ठीक है, reticent, who talks less, wordy, voluble, garrulous, इसके एंटोनिम सेम रहेंगे। His laconic comments was too bad, यानी कि Laconic कमेंट्स का मतलब क्या हो गया, ऐसे कमेंट्स जिनमें शब्द बहुत कम थे, बहुत कम शब्दों का प्रयोग कर रहा था, कम बोल रहा था, लैकोनिकली इसका एडजेक्टिव बन जाता है।
अगला शब्द है हमारा Inarticulate. एसएससी ने पूछा भी था हाल में ही, ये शब्द आर्टिकुलेट वर्ड पूछा गया था सीजीएल 2023 के टीयर टू के पेपर में ही। आर्टिकुलेट का मतलब होता है जो अपनी बात को बहुत अच्छे से रखता है, आर्टिकुलेशन उसी को कहते हैं, अपनी बात को बहुत अच्छे से रखना, who can express himself very clearly. Articulate मतलब हो जाता है one who can express himself oneself very clearly, ठीक है। इन लग गया तो इन मतलब हो जाता है नॉट, Inarticulate मतलब हो गया जो अपनी बात को अच्छे से नहीं रख पा रहा, of people not able to express ideas और फीलिंग्स क्लियरली और इजीली, जो अपनी बात को अपने आप को अच्छे से नहीं रख पा रहा है, that is Inarticulate. सिनोनिम हो जाएगा हॉल्टिंग और hesitant, antonym articulate, communicative. She was inarticulate with rage, ठीक है, यानी गुस्से के साथ वो बहुत ही Inarticulate हो गई थी, अपनी बातों को नहीं रख पा रही थी, ठीक। Garrulous, OUS अगर किसी शब्द में आता है तो वो होता है एडजेक्टिव, ठीक है। सो Garrulous का मतलब भी हो जाता है who is talking a lot, जो बहुत अधिक बातें करता है, who talks a lot is called garrulous, ठीक है। Talking a lot specially about unimportant things, मतलब जो ऐसी बातें जो आवश्यक भी नहीं है उनकी ज्यादा बात कर रहा है, that is called garrulous. Synonym हो जाएगा चैटी, ब्लैबर माउथ, ठीक है, Loquacious, Voluble. अभी हम आगे पढ़ेंगे इन सारे वर्ड्स को, ठीक है, अभी आगे पढ़ेंगे, अभी लोग जितना भी मैं शब्द बोल रहा हूं अभी सारे आ जाएंगे। Loquacious, Voluble, ठीक है, साइलेंट, Taciturn, अनटॉकेटिव, रेटिसेंट, ये सारे इसके सिनोनिम हो जाएंगे। Normally garrulous commentator had nothing to say, ठीक है। Banal, ध्यान रखिए, cliché, banal, trite, hackneyed, commonplace, इन सभी का मतलब होता है घिसा पिटा जिसमें कुछ नया ना हो, घिसा पिटा जिसमें कुछ नयापन ना हो, ठीक है। हैकनेड, Banal, ट्राइट, कॉमन प्लेस, इन सभी का मतलब होता है, सारे सिनोनिम्स आप एक साथ रखेंगे, याद रखेंगे, इनका मतलब होता है जिसमें कुछ नयापन ना हो, वही घिसा पिटा के सेंस में आ जाता है आपका, ठीक है। Banal का मतलब हो जाता है आपका बहुत ही very ordinary, something very ordinary and containing nothing that is interesting और इंपॉर्टेंट, मतलब कुछ भी नयापन ना होना, बहुत ही ऑर्डिनरी सी चीज, कुछ भी नयापन नहीं कंसीडर है उसमें। इन्होंने मैंने आपको बता दिया हैकनेड, मंडेन, ठीक है, commonplace remark, trite, cliché.
क्लीशे में यहाँ पे ई के ऊपर कैप होता है। एंटोनिम हो जाता है स्मार्ट और intelligent. He knew how banal the question was as soon as he had asked it. जैसे ही उसने पूछा उसको समझ में आ गई बहुत ही वही घिसा पिटा सवाल है। ठीक, अगला वर्ड है हमारा Verbose. Verbose का मतलब होता है जो बहुत अधिक शब्दों का प्रयोग करता है, जितने शब्द आवश्यक हैं उससे अधिक कर रहा है। इसका एग्जैक्ट एंटोनिम क्या हो जाएगा? Laconic. जितने शब्द आवश्यक हैं उतना भी प्रयोग नहीं कर रहा है, वो Laconic है, वो कम शब्दों का प्रयोग कर रहा है। और जो Verbose है वो जितने आवश्यक हैं उससे अधिक शब्दों का प्रयोग कर रहा है। यूजिंग और containing more words than are needed, जितने आवश्यक हैं उससे अधिक शब्दों का प्रयोग कर रहा है, तो वो Verbose हो गया। सिनोनिम हो जाता है वर्डी और लॉन्ग वाइंडेड। ठीक है, एंटोनिम हो जाता है concise, succinct, reticent, laconic, terse. ठीक है, जो कम शब्दों का प्रयोग करे। The man was smartly dressed, verbose and seriously agitated. ठीक है, वर्बोसिटी इसका नाउन हो जाएगा। क्लियर। अगला शब्द हमारा है Voluble. Voluble मतलब भी सेम ही हो जाता है। Voluble, talking a lot and with enthusiasm about a subject. Again the somebody who talks a lot about something, बहुत अधिक बात करता है, बहुत ज्यादा बोलता है, उसे Voluble कहेंगे। Chattering, big mouthed, blabber mouth, Garrulous, Loquacious, Voluble, Verbose, ये सारे शब्द एक साथ सिनोनिम में आ सकते हैं। एंटोनिम क्वाइट और साइलेंट हो जाता है। Evelyn was very voluble on the subject of women's rights. Evelyn जो था वो अपने वुमेन्स राइट्स के सब्जेक्ट पे काफी ज्यादा Voluble था, काफी ज्यादा बोल रहा था। ठीक है, अगला शब्द है हमारा Cogent. It's very important word, SSC में कई बार पूछा गया। जब भी मैं जिस शब्द के ऊपर एम्फसाइज करूं, देखो यार पहली चीज तो जितना पढ़ाता हूं उसमें से सब कुछ इंपॉर्टेंट होता है, अगर आप इसमें से भी कुछ छोड़ोगे तो वो आपका लॉस है। ठीक है, इसलिए जितना पढ़ाऊं उसको आप एक बारी उसमें से तो कुछ छोड़ना ही नहीं है मैं, ठीक है, इतना तो समझ ही लो। इसके अलावा जब मैं ओवर एम्फसाइज करूं तो उसे भी याद रखना, पूछा गया कई बार। ये वर्ड है Cogent. Cogent का मतलब होता है something which is strongly and clearly expressed in a way that influences what people believe. ठीक है, मतलब Cogent मतलब हो गया बहुत ही स्ट्रांगली क्लियरली एक्सप्रेस्ड है और इस प्रकार से in a way that influences what people believe, जो लोग जिस पे भरोसा करते हैं उस उस प्रकार से बहुत ज्यादा क्लियरली एक्सप्रेस्ड हो, उसे Cogent कहेंगे। सिनोनिम हो जाता है कन्विंसिंग और परसुएसिव। एंटोनिम हो जाता है इनइफेक्टिव और invalid. She put forward some cogent reasons for abandoning the plan, यानी कि उसने बहुत ही Cogent रीजंस दिए प्लान को अबेंडन करने के लिए, प्लान को मतलब बहुत ही वैलिड रीजन दिए, ऐसे रीजन दिए जिनसे आप कन्विंस हो जाओ, आप परसुएड हो जाओ, आप मान लो बात। ठीक, तो Cogent मतलब होता है स्ट्रांगली एंड क्लियरली एक्सप्रेस्ड। हाल ही में रिसेंट एग्जाम्स में एसएससी ने दो से तीन बार इसे पूछा है, इसलिए इसे याद रखना है। ठीक, अगला वर्ड है Vociferous. Vociferous हमने पह-, पहले भी पढ़ा है अपने इस, इसी क्लास में ही। तो Vociferous मतलब होता है अपनी डिमांड, अपनी बात को पुरजोर तरीके से रखना, जोरदार तरीके से रखना। एक्सप्रेसिंग योर ओपिनियंस और feelings in a loud and confident way is called vociferous. पुरजोर तरीके से, बहुत ही कॉन्फिडेंट तरीके से अपनी बात को रखना Vociferous हो जाता है। सिनोनिम हो जाता है स्ट्राइडेंट और बॉइस्ट्रस, मतलब बहुत क्लियरली अपने बात को रखना। एंटोनिम क्वाइट और साइलेंट, शांत। Opposition from senior party members became increasingly vociferous, यानी कि op-, जो सीनियर पार्टी मेंबर्स थे, op-, ओपोजिशन थे, वो काफी ज्यादा Vociferous हो गए, बहुत तेज तेज अपनी बात को रखने लगे। अगला वर्ड है Loquacious. ठीक, लोका मतलब हो जाता है बोलना, Loquacious मतलब हो जाता है somebody who is talking a lot, जो बहुत अधिक बोल रहा है उस सेंस में आता है Loquacious. ठीक है, talking a lot, somebody who is talkative, babbling, blabbermouth, chatty, ठीक है, चैटी, ठीक है, Voluble, Garrulous, ठीक है, और Voluble, Verbose. एंटोनिम इसके क्या हो जाएँगे? Laconic, टर्स, रेटिसेंट, जो कम बोलता है, introverted. Is particularly loquacious on topic of politics. Politics की बात जब आती है तो वो काफी ज्यादा Loquacious हो जाता है, बहुत अधिक बोलने वाला हो जाता है। जैसे जब वी मेट का जो ये गीत का कैरेक्टर था, she was very Loquacious, बहुत ज्यादा बोलती थी, ठीक है, सो दैट इज Loquacious. ठीक है, एक बारी पढ़ेंगे जितने वर्ड हमने देखे हैं सारे। Taciturn मतलब बहुत कम बोलना, Laconic कम शब्दों का प्रयोग करना। देखो मीनिंग सबका मोर और लेस सेम है, सिनोनिम्स यूज हो जाएंगे, एज अ सिनोनिम यूज हो जाएंगे एक दूसरे के, लेकिन आ, आप यहाँ पे देख सकते हो कि there is a difference also, थोड़ा बहुत डिफरेंस भी है सभी में, ठीक है, एग्जैक्ट सेम मीनिंग नहीं है, so there is a little bit difference as well, उसको भी हमें नोटिस करना है। Inarticulate, इन मतलब नॉट, आर्टिकुलेट अपनी बात को अच्छे से ना रख पाए। Garrulous बहुत ज्यादा बोलता है, कि क्लीशे, Banal, ट्राइट, हैकनेड मतलब हो जाता है जो ओरिजिनलिटी नहीं है, कुछ नयापन नहीं होना। Verbose बहुत ज्यादा शब्दों का प्रयोग करना, Voluble अत्यधिक बोलना, Cogent होता है बहुत ही क्लियरली और बहुत ही वैलिड रीजंस का देना कि आपका आर्ग्यूमेंट मान लिया जाए। Vociferous मतलब होता है बहुत ही पुरजोर तरीके से अपनी बात को रखना, Loquacious मतलब बहुत अधिक बात करने वाला। ठीक, clear. Session number 24 is done. Now we are going to talk about session number 25. Okay, again origin and related words. अब Taciturn हमने पढ़ा था, उसी में ITY लगा दोगे तो क्या बन जाएगा?
नाउन। तो टैसिटर्निटी क्या हो जाता है? The tendency to say not to say very much, बहुत अधिक ना बोलने की जो टेंडेंसी है दैट इज टैसिटर्निटी। रिजर्व्ड व्यक्ति है, रेटिसेंट है, साइलेंट है। Antonym blabby, chatty, communicative. His taciturnity was unbroken, ठीक है। एडजेक्टिव Taciturn है, टैसिटर्ननेस इसका एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो जाता है, ठीक है। टैसिट, टैसिट क्या है? टैसिट भी एडजेक्टिव है, ठीक है। तो रूट वर्ड इस सभी इसका क्या था? टैशियो। टैसिट का जो रूट वर्ड है वो क्या है? टैसियो मतलब होता है टू बी साइलेंट, शांत रहना। तो टैसिट पर्सन मतलब क्या हो गया? Somebody understood although not put in into words, मतलब कोई बात जो बहुत ही it there, uh, there was a tacit meaning to his, uh, speech, उसकी स्पीच का एक टैसिट अर्थ था, मतलब एक निहित अर्थ था, एक इंप्लाइड मीनिंग था जिसे शब्दों में नहीं रखा गया फिर भी उसे समझ लिया गया, ठीक है। मतलब टू बी साइलेंट, शांति से अपनी, मतलब बिना बोले अपनी बात रखना। तो understood although not put into words, tacit का मतलब हो गया कुछ ऐसी चीज जो समझ ली गई हो, जो अंडरस्टूड हो, but although which was not put in words, यद्यपि उसे शब्दों में नहीं रखा गया था। सिनोनिम्स हो जाते हैं इम्प्लिसिट, यानी इम्प्लिसिट मीनिंग है, निहित अर्थ है, इंप्लाइड मीनिंग है किसी चीज का कुछ जो उसमें ऑलरेडी इनबिल्ट है, अनएक्सप्रेस्ड है जिसे एक्सप्रेस नहीं किया जा रहा है। एंटोनिम एक्सप्रेस्ड हो जाता है, स्पोकन हो जाता है। We have a tacit agreement, we have a tacit agreement that if I wash the dishes she dries them and puts them away. यानी मेरा पास, मे, आ, हमारे, हमें एक, we have a tacit agreement, हमारा एक टैसिट एग्रीमेंट है बिना बोले हुए, ऐसा एग्रीमेंट जिसमें हमने कुछ कहा नहीं है। We have a silent agreement to, uh, us, silent agreement that अगर मैंने कब बर्तन धुले हैं तो वो उन्हें सुखाएगी और उन्हें रखेगी, ठीक है। So tacit agreement in which you do not say anything but still it is understood is called tacit, ठीक। एडवर्ब हो जाता है टैसिटली। अगला वर्ड है रेटिसेंट। तो रेटिसेंट के लिए जो वर्ड है, रेटिसेंट का मतलब भी क्या बताया मैंने, अनविलिंग, टैसियो इसका रूट वर्ड है, ठीक है। री मतलब अगेन टैसियो रूट वर्ड है जिसका मतलब है टू बी साइलेंट। तो री मतलब अगेन टैसिट से टिसिट, उसी से टिसेंट बन गया, मतलब टू बी साइलेंट, दोबारा से साइलेंट, अगेन मीनिंग हो गया unwilling to tell people about things, यानी कि जो कम बोलता है, लोगों को बताने की इच्छा नहीं है दूसरों कुछ भी, उसे कहेंगे। Who is very close, close mouthed और डार्क। कम्युनिकेटिव, ओपन इसका एंटोनिम हो जाएगा। Her husband is by nature a reticent person, somebody who doesn't speaks a lot, and she resigned herself that, uh, that fact long ago, ठीक है।
अगला वर्ड है लोकेशियस। इसमें जो आपका रूट वर्ड है वो है लोका। लोकर का मतलब होता है टू स्पीक, ठीक। तो लोकर से ही बना लोकेशियस। लोकेशियस का अर्थ हो जाता है somebody who is talking a lot, जो बहुत अधिक बातचीत करता है उसे लोकेशियस कहते हैं, ठीक। सिनोनिम हो जाता है ब्लैबी, चैटी एंड कंट्रोवर्शियल, ठीक है। ब्लैबी, चैटी एंड कंट्रोवर्शियल आपका सिनोनिम हो जाता है, ठीक। लोकेशियस का अर्थ हो जाता है somebody to to speak. Loquacious मतलब लोका रूट वर्ड है, इसका मतलब है स्पीक। लोकेशियस मतलब जो बहुत अधिक बोलता है, ठीक। क्लोज माउथेड, Laconic, रिजर्व्ड इसका एंटोनिम है। His loquacious good humour infested everyone, infected everyone, ठीक। सोलो मतलब अलोन, सोलो मतलब अकेले, लोका मतलब स्पीक, इसी से वर्ड बना सॉलिलॉक्यू। सॉलिलॉक्यू, सोलो मतलब अकेले, लॉकी मतलब बोलना, तो अकेले बोलना, सॉलिलॉक्यू मतलब अकेले बोलना। तो a difference specially one connected with unfair treatment, ठीक है। बेसिकली uh, ये मीनिंग इसमें गलत लिखा हुआ है। सॉलिलॉक्यू का मतलब हो जाता है, सॉलिलॉक्यू का मतलब हो जाता है कि जो अकेले बोल रहा है, सॉलिलॉक्यू जो एक प्रकार का मोनोलॉग के सेंस में ही आ जाता है आपका सॉलिलॉक्यू, ठीक है। क्लियर। सॉलिलॉक्यू मतलब हो जाता है an act of speaking one's thoughts aloud when oneself और regardless of any haters, specially by a character in a play. यानी कि किसी प्ले वगैरह में अगर आप uh, ये मीनिंग इसको हटा दो, ये गलत लिख दिया है, ठीक है। सॉलिलॉक्यू एक प्रकार से मोनोलॉग, ठीक है, मतलब प्ले वगैरह में जैसे आपने प्यार का पंचनामा देखी हो या प्यार का पंचनामा टू देखी हो, उसमें कार्तिक आर्यन का जो डायलॉग है, जो अकेले वो खड़े होके बोलता है, दैट इज मोनोलॉग या सॉलिलॉक्यू, ठीक है। तो हैमलेट सॉलिलॉक्यू मतलब जो उसका एक मोनोलॉग है, is probably the most famous in English drama, ठीक। अगला वर्ड है वेंट्रिलोक्विस्ट। देखो वेंट्री का मतलब होता है वेंट्रस, वेंट्रस मतलब होता है स्टमक, लॉकस मतलब होता है बोलना, और आईएसटी अगर किसी में लगता है तो वो बन जाता है एक्सपर्ट, ठीक है। सो वेंट्रिस का मतलब बेली, लोकस मतलब होता है स्पीक, आईएसटी किसी में लगेगा तो वो बनेगा common noun expert of that particular field. तो वेंट्रिलोक्विस्ट का मतलब क्या हो गया? जो पेट से बोलता है, पेट से नहीं बोलता है बेसिकली। वेंट्रिलोक्विस्ट आपने इस प्रकार के आर्टिस्ट देखे होंगे, जैसे एक मूवी है कुछ दिल चाहता है, पता नहीं दिल चाहता नहीं, कुछ तो है ऐसे करके, जिसमें जिमी शेरगिल का एक कैरेक्टर होता है, वो वेंट्रिलोक्विस्ट होता है। या आपने बहुत सारे लाफ्टर शोज में या कभी वो इंडियाज गॉट टैलेंट वगैरह में इस प्रकार के आर्टिस्ट देखे होंगे जिसमें वो वेंट्रिलोक्विस्ट जो आर्टिस्ट होता है वो इस प्रकार से परफॉर्म करता है, ठीक है। सो ही इज वेंट्रिलोक्विस्ट। क्यों? क्योंकि जब ये कैरेक्टर बोल बोल रहा होता है तो इसका मुंह नहीं चल रहा होता है, बट फिर भी आवाज निकलती है, तो ऐसा मान रहे हैं वो पेट से बोल रहा है, तो that is called ventriloquist. तो performer who projects the voice into a wooden dummy, इस प्रकार के आर्टिस्ट को हम वेंट्रिलोक्विस्ट कहते हैं। Frank shows himself to be the only ventriloquist to move his lips but not his teeth. ठीक है, वेंट्रिलोक्विस्ट या ventriloquial is the adjective for that. अगला वर्ड है कोलोकियल। ठीक है, तो कोलो, कॉन, कॉल, कॉम और कॉर, ये कितने जितने भी शब्द होते हैं इन सभी का मतलब होता है विद या फिर टुगेदर। ठीक है, तो वर्ड है हमारा कोलोकियल। कोलोकियल का मतलब होता है characteristic of informal spoken language और कन्वर्सेशन। मतलब कहते हैं ना ये कोलोकियल टर्म है। कोलोकियल टर्म मतलब ये आम बोलचाल की भाषा में इस प्रकार से प्रयोग होता है। ठीक है, सो कोलोकियल का मतलब हो गया it may not be very formal, it may not be official, but it's a colloquial thing to say. मतलब कोलोकियल का तात्पर्य हो गया कि वह वो आम बोलचाल की भाषा में इसे प्रयोग किया जाता है। ठीक है, so characteristic of informal spoken language और conversation is called colloquial. Clear? तो synonyms are conversational, informal. Antonyms are bookish, formal, learned and literary. ठीक है, तो it may be very colloquial and the voices are very often distorted, यानी आम बोलचाल की भाषा में ऐसा हो सकता है, वॉइसेस जो है काफी डिस्टॉर्टेड है। तो कोलोकियल मतलब इनफॉर्मल लैंग्वेज में कुछ बोला जाता है, that is called colloquial term. ठीक, अगला है सरकमलोक्यूशन। देखो सरकम मतलब अराउंड, चारों तरफ से, ठीक, लोका मतलब speak, circumlocution T I O N is the noun. ठीक, तो सरकमलोक्यूशन का मतलब हो गया आप कुछ बात कह रहे हैं जिसमें आप गोल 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 इस प्रकार से घुमा रहे हैं और मुद्दे पे नहीं आ रहे हैं। तो सरकमलोक्यूशन का मतलब हो गया style that involves indirect ways of expressing things, यानी कि आप किसी बात पे, मुद्दे पे सीधे ना आकर ऐसे घूम घूम के बात कर रहे हैं, इनडायरेक्टली बात कर रहे हैं, that is called circumlocution. ठीक, सिनोनिम्स हो जाते हैं इक्विवोकेशन, शफल करना और टर्गिवरेशन, टर्गिवसेशन, टर्गिवर्सेशन, ठीक है। तो he is a master of circumlocution, मतलब वो अपनी बात को बहुत ही इनडायरेक्ट वे में रखता है, घुमा फिरा के रखता है, सीधे सीधे कोई बात नहीं कह रहा, so that is called circumlocution, ठीक है। इससे बहुत सारे वर्ड बन जाएंगे, सर्कमलोक्यूटरी, सर्कमलोकेट, ठीक है। तो टैशियो रूट वर्ड का मतलब हो गया टू बी साइलेंट, री रूट वर्ड का मतलब हो गया अगेन, लोकर का मतलब हो जाता है स्पीक, सोलो मतलब अलोन, वेंट्रस या वेंट्री का मतलब हो जाता है बेली, चैम्बर, ठीक। कॉन कॉल कॉम कॉर का मतलब हो जाता है विद या टुगेदर, और सरकम का मतलब हो जाता है अराउंड, ठीक है। Now we are moving towards the session number 26। तो वर्ड है हमारा लैकोनिसिटी, ठीक। Laconic मतलब क्या था? कम बोलने वाला। लैकोनिया मतलब स्पार्टा, कम बोलने वाला, ठीक। तो laconicity great economy in speech, यानी कि कम शब्दों का प्रयोग करता है, कम से कम बात को शब्दों का प्रयोग करता है, दैट इज कॉल्ड लैकोनिसिटी, ठीक। लोग, अ, अगला वर्ड मैंने बताया Cogent. Cogent का रूट वर्ड है कोगो, मतलब होता है टू ड्राइव टुगेदर, ठीक। तो Cogent का मतलब बेसिकली क्या है? अपीलिंग फोर्सिबली टू माइंड और रीजन, यानी बहुत ही कंपेलिंग रीजन देना, बहुत ही अच्छे आर्गुमेंट देना अपनी बात को मनवाने के लिए, अपनी बात को रखने के लिए, ठीक। कंपेलिंग और कंक्लूसिव। एंटोनिम हो जाएगा इनकॉन्क्लूसिव, इन मतलब नॉट, कंक्लूसिव मतलब किसी मुद्दे पे पहुंचना, इन मतलब नॉट, डिसाइसिव मतलब डिसाइड नहीं किया जा सके। तो she produced cogent reasons for the change of policy, यानी कि उसने पॉलिसी को चेंज करने के लिए बहुत ही क्लियर, एविडेंट, बहुत ही मतलब ऐसे रीजन दिए जो कंपेलिंग है, बहुत सही है, ऐसे रीजंस दिए। एडजेक्टिव हो जाता है कोजेंसी, ठीक। आगे बढ़ते हैं, इलोक्वेंट। एलोक्वेंट, लोका मतलब इलो, ए, लोका मतलब बोलना, इलो, इलोक्वेंट का मतलब क्या हो गया? ई मतलब आउट, तो टू स्पीक आउट। इलोक्वेंट का मतलब हो गया समबडी हु स्पीक्स आउट, मतलब वो बहुत अच्छा बोलता है, ही एक्सप्रेसेस हिमसेल्फ वेरी वेल, लोगों को बहुत अच्छे तरीके से परसुएट करता है, दैट इज कॉल्ड eloquent. Expressing yourself readily, clearly और इफेक्टिवली, बहुत अपनी बात को बहुत इफेक्टिवली रखना, बहुत क्लियरली रखना और बहुत रेडिली रखना इज कॉल्ड eloquent speaker. He is a very eloquent speaker. Synonym हो जाएगा आर्टिकुलेट और fluent. He is very articulate in that, he is very fluent in that, इस सेंस में आ जाता है। एंटोनिम हो जाता है Inarticulate, इन मतलब नॉट, आर्टिकुलेट जो अपनी बात को अच्छे से नहीं रख पाए उसे कहते हैं Inarticulate. इन इलोक्वेंट जो अपनी बात को अच्छे से ना रख पाए, अनवोकल। ठीक है, silence is more eloquent than words, यानी कि sometimes silence is more words than words.
ठीक, अगला रूट वर्ड है हमारा मैग्नस। मैग्नस का मतलब होता है लार्ज, ह्यूज। लोका मतलब टू स्पीक, मैग्निलोक्वेंट मतलब कुछ बहुत अच्छा बोलना, टू स्पीक अ लॉट मतलब कुछ बढ़िया बोलना। तो स्पीकिंग इन और characterised by a high flown often bombastic style और मैनर, मतलब बात को बहुत बढ़ा चढ़ा के बताना, छोटी सी बात है उसको मैग्निलोक्वेंट कर दिया, मतलब मैग्नीफाई कर देना। ठीक है, तो छोटी सी बात को बहुत बढ़ा चढ़ा के बताने के लिए आता है magniloquent. So news of the death of forest appears to have been greatly magniloquent, यानी कि फॉरेस्ट में जो डेथ हुई है उनकी जो न्यूज है वो ऐसा लगता है बहुत बढ़ा चढ़ा के पेश की गई है। तो मीडिया का काम क्या है? To magnilo media always presents the news in magniloquent way, यानी कि वो हमेशा छोटी सी छोटी खबर को बहुत बढ़ा चढ़ा के बताता है, दैट इज कॉल्ड मैग्निलोक्वेंट। ठीक है, सो मैग्निलोक्वेंट मतलब मैग्नस मतलब होता है लार्ज, ह्यूज, लोकेंट मतलब कहना, तो छोटी सी छोटी बात को बहुत बढ़ा चढ़ा के बताना। ठीक है, अगला है ग्रैंडिलोक्वेंट। ग्रैंड मतलब भी हो जाता है ह्यूज, लोकेंट मतलब बोलना, तो ग्रैंडिस मतलब ह्यूज, तो सेम वही आ जाएगा। ग्रैंडिलोक्वेंट मतलब भी हो गया सॉफ्टली, लॉफ्टी इन स्टाइल, जो बात को बहुत बढ़ा चढ़ा के बताए, मतलब लंबी लंबी फेंके, ब्लस्टर हो, बम्बास्टिंग करे, ब्रैग करे, ब्रैगेडोशियो मतलब अपनी बात को बहुत बढ़ा चढ़ा के बताना कि उसके पास तो ये है, वो ऐसे कर रहा है, हम वहाँ गए तो इससे कर रहा था, अरे पैसा वहाँ बह रहा था। तो ये क्या है, छोटी से छोटी बात को बहुत बढ़ा चढ़ा के बताना क्या है आपका ग्रैंडिलोक्वेंट। ठीक है, तो his speech was full of grandiloquent language but it contained no new ideas, यानी कि उसकी जो स्पीच थी वो काफी ज्यादा बढ़ा चढ़ा के बता रही थी अपनी बात को, उसमें कोई बट इसमें कोई नए आइडियाज नहीं थे। ठीक है, Verbose, Verbose का मतलब हो जाता है बहुत अधिक शब्दों का प्रयोग करना। वर्ड वर्बम से बना है, वर्बम मतलब होता है वर्ड, तो Verbose मतलब हो गया यूजिंग और कंटेनिंग टू मेनी वर्ड्स, बहुत अधिक शब्दों का प्रयोग करना क्या हो जाता है Verbose. सिनोनिम्स हो जाते हैं डिफ्यूज करना, Garrulous, टॉकेटिव, Voluble. ठीक है, antonym compact, concise, crisp, reticent, sorry laconic, terse, कम शब्दों का प्रयोग करना। His writings writing is difficult and often verbose, यानी कि उसकी राइटिंग जो होती है काफी डिफिकल्ट होती है और कई बार Verbose होती है, जितने शब्दों की प्रयोग आवश्यकता है उससे अधिक शब्दों का प्रयोग होता है। ठीक है, वर्बोसिटी या वर्बोसनेस। Voluble भी मतलब क्या हो जाता है, जो बहुत टॉकेटिव है। वॉल्वो वॉल्ट्रस मतलब हो जाता है टू रोल, बहुत ज्यादा बोलना। तो marked by a ready flow of speech, somebody who is voluble मतलब बहुत अधिक बोलना। अगेन आर्टिकुलेट, वो अपनी बात को अच्छे से रखना, फ्लुएंट बहुत फ्लुएंटली बोलना, एंटोनिम मम, म्यूट, साइलेंट हो जाएगा। He became very voluble and told her everything, यानी कि वो काफी Voluble हो गया है, बहुत ज्यादा बोलने लगा और उसको उसने उसको सब कुछ बता दिया। ठीक है, अगला है Garrulous, हम पहले भी कर चुके हैं। Garrulous मतलब वो गैरियो से रूट वर्ड है इसका, गैरियो का मतलब होता है चैटर, बोलना। तो Garrulous मतलब फॉन्ड ऑफ टॉकिंग और कन्वर्सेशन, बहुत अधिक बोलने के सेंस में। Blabby, chatty, antonym laconic, reserved. My garrulous neighbour had given away the secret, यानी कि मेरा जो Garrulous नेबर था उसने सीक्रेट रिवील कर दिया है। एंटोनिम नाउन हो जाता है गैरुलिटी, ठीक है। तो मैग्नीलोक्वेंट मतलब होता है स्पीकिंग इन और characterised by a high flown often bombastic way. Magniloquent मतलब मैंने बताया जो छोटी सी बात को बढ़ा चढ़ा के बताया, दैट इज मैग्नीलोक्वेंट, ठीक है। मैग्नानिमस क्या होता है, अब देखो समझो ध्यान से। मैग्ना मतलब क्या हो गया, ह्यूज, एनिम मतलब क्या हो गया, माइंड। तो जिसका माइंड या स्पिरिट, आत्मा बहुत बड़ी है, मतलब मैग्नानिमस है, मतलब उदार हृदय वाला है, ठीक है, दिल बहुत बड़ा है। तो शोइंग और suggesting nobility of feelings and generosity of mind, बहुत ही उदार किस्म का व्यक्ति है, एलिवेटेड है, खुश है, गैलेंट, ग्रेट, ठीक है। डिबेस, डिजेनरेट इसका एंटोनिम हो जाएगा। He was magnanimous in defeat and praised his opponent's skill, यानी कि जब वो हारा था तो बहुत ही उदार हृदय दिखाया उसने और अपने अपोनेंट की स्किल्स को ये का सम्मान किया। तो मैग्नानिमस मतलब हो जाता है बड़ा हृदय दिखाना, मैग्ना मतलब बड़ा, एनिम मतलब माइंड, स्पिरिट, तो बड़ा हृदय दिखाना, बड़ी अपने जेनरोसिटी शो करना, ठीक है। मैग्नेट, ध्यान रखिए मैग्नेट, मैग्ना मतलब बड़ा, तो मैग्नेट क्या हो जाता है बेसिकली अ पर्सन जो अपने क्षेत्र का बहुत ही बड़ा आदमी है, मैग्नेट, ठीक है, दैट इज बैरन, कैप्टन, अपने क्षेत्र का बड़ा आदमी, मैग्नेट, कैप्टन, मोगुल, ठीक है, अपने क्षेत्र का बड़ा आदमी, ठीक। A person of rank, power, influence और distinction often in a specified area, किसी पर्टिकुलर क्षेत्र का बड़ा आदमी, ठीक है, बिजनेस मैग्नेट, बिजनेस टाइकून, ठीक है, लेजेंड, जैसे विराट कोहली लेजेंड कह रहे हैं, तो अपने क्षेत्र का बड़ा आदमी, अपने क्षेत्र का बहुत ही जिसको बहुत नॉलेज है, जिसको बहुत ज्ञान है, उसे कहते हैं मैग्नेट, ठीक। इसी प्रकार वर्ड होता है हमारा वर्टिसो, ठीक है। वर्टिसो मतलब होता है जो एक पर्टिकुलर आर्ट वगैरह में बहुत ही निपुण है, ठीक। तो मैग्नेट हो गया जो आपका अपने क्षेत्र का बहुत बड़ा आदमी। The newspaper was owned by a famous publishing magnate, बहुत बड़े पब्लिशिंग हाउस से ओन करता था उसे, ठीक है। मैग्नीफाई क्या करता है, किसी भी चीज को मैग्नीफाई कर देता है, जिससे बड़ा बना देता है, छोटी सी चीज को मैग्नीफाई करके दिखा रहा है, बड़ा करके दिखा दे रहा है, दैट इज कॉल्ड मैग्नीफायर, ठीक है।
अब फाई फेशियो मतलब क्या होता है? बनाना। मैग्नी मतलब बड़ा, तो मैग्निफिशेंट मतलब somebody extremely attractive and impressive, बहुत ह्यूज है, बड़ा है। Something which is very attractive, it's very magnificent building, मतलब बहुत बड़ी और बहुत अट्रैक्टिव बिल्डिंग है, ठीक है, एक्सट्रीमली अट्रैक्टिव है एंड साथ ही साथ इंप्रेसिव है, बहुत इंप्रेसिव भी है, ठीक है। सिनोनिम हो जाता है ऑगस्ट, बैरोनियल और एपिक। एंटोनिम हो जाएगा हम्बल, अनहीरोइक और unimposing. The magnificent scene of the waterfall is pleasant, यानी कि जो वाटरफॉल का जो मैग्निफिशेंट सीन है, बहुत सुंदर सीन है, बहुत ही प्लेजेंट था, बहुत अच्छा था, ठीक है। दैट इज मैग्निफिशेंट मतलब बहुत ही uh, अच्छे के सेंस में, very attractive, very pleasant, very attractive in a way, ठीक है, इंप्रेसिव। मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड हो जाता है ऑफ मैग्नस मतलब ह्यूज, ट्यूड मतलब ऑफ ग्रेट साइज और एक्सटेंट ऑफ समथिंग। तो जैसे 3.5 मैग्नीट्यूड का, तो वो एक तरीके की यूनिट हो गई है जो बताती कितना कितना जो भूकंप था उसका डिग्री कितना था, उसका मेजर क्या था। तो account, consequence, import, insignificance, littleness. तो auditorium is a building of great magnitude, मतलब जो ऑडिटोरियम है उसकी वैल्यू बहुत ज्यादा है। Is a person of great magnitude, यानी कि उसके शब्दों की, उसकी बात की, उसकी इंसान की वैल्यू बहुत अधिक है, तो उस सेंस में कहते हैं मैग्नीट्यूड। तो मैग्नस मतलब of great size, of very great extent, ठीक। मैग्नम मतलब लार्ज, ऑपस मतलब होता है काम, तो मैग्नस मतलब, मैग्नम मतलब लार्ज वाइन बॉटल और ऑफ लिकर और वाइन, तो एक लार्ज बॉटल जो होती है वाइन की या लिकर की, दैट इज मैग्नम, ठीक है। तो मैग्नम ऑपस, मैग्नम ऑपस मतलब होता है वर्क, तो मैग्नम ऑपस मतलब हो जाता है आपका ग्रेट वर्क ऑफ आर्ट और लिटरेचर, ठीक है, कला का बहुत अच्छा वर्क। जैसे राइट नाउ एनिमल क्या है, संदीप वांगा रेड्डी का मैग्नम ऑपस है, ठीक है। बाहुबली मैग्नम ऑपस है, किसी भी आर्टिस्ट का बहुत अच्छा वर्क, बहुत बड़ा ह्यूज वर्क वर्क जो होता है मैग्नम ऑपस कहते हैं, ठीक है। Classic masterpiece, master work. His latest offering is a magnum opus on philosophy. So great work of art और literature is called magnum opus, ठीक। अगला है वर्बल, वर्बम मतलब वर्ड से आता है, ऑफ रिलेटिंग टू और consisting of words pronounced, said और spoken. The job applicant must have good verbal skills, ठीक है। वर्बल मतलब शब्दों का, जो अच्छे शब्दों का प्रयोग करना आना चाहिए, बोलना आना चाहिए, उस सेंस में हम कहते हैं वर्बल। वर्बल मतलब शब्दों का प्रयोग करना, ठीक है। ठीक, वर्बैटिम मतलब क्या हो जाता है, word by word, in precisely the same words used by a writer speaker, ठीक है। बेसिकली उन्हीं शब्दों का प्रयोग जो राइटर या स्पीकर के द्वारा प्रयोग किए जा रहे हैं। इस, उसने मुझे पूरी स्टोरी वर्बेटिम सुना दी, शब्द बाय शब्द, वर्ड बाय वर्ड, पूरी एक उसी शब्द, मतलब एग्जैक्टली सेम शब्दों का प्रयोग करके बता देना, दैट इज कॉल्ड वर्बेटिम, ठीक है। तो एक बारी जितना हमने अभी पढ़ा है एक बारी क्विक रिवीजन कर लेंगे इसका, and then we will wind up this session, ठीक है। हमने कहाँ से पढ़ना शुरू किया है वहां से एक बार इसका क्विक रिवीजन कर लेते हैं।
ऑलराइट, हमने पढ़ा था डिक्टेट करना, किसी को अथॉरिटेटिव वे में ऑर्डर देना, डिक्टेटर तानाशाह हो जाता है, डिक्टेशन और अथॉरिटेटिव वे में ऑर्डर देना डिक्टेटोरियल एडजेक्टिव हो जाता है। Predict मतलब फ्यूचर बताना, ठीक है। Dictaphone जो टेप रिकॉर्डर प्रकार से, Contradict किसी के अगेंस्ट बोलना, फैक्ट्री जहां प्रोड्यूस होता है, Manufacture प्रोड्यूसर के सेंस में, Artificial कृत्रिम हो जाता है, Voluntary अपनी इच्छा से, इनवॉलेंट्री बिना इच्छा के, वॉलंटियर करना किसी के लिए एक तरीके से अपनी इच्छा से फ्री में काम करना, वॉल्यूशन मतलब इच्छा के सेंस में आ गया, प्लेकेट करना शांत करना, Implacable जिसे शांत नहीं किया जा सकता, प्लेसिड काम हो जाता है, Complacent संतुष्ट हो जाता है, कंडोन करना इग्नोर करना किसी की रॉन्ग डूइंग को, डोनर कुछ डोनेट करना, डोनेशन पता है आपका, Taciturn रेटिसेंट, Laconic मतलब होता है कम बोलना, ठीक है, Laconic मतलब भी कम बोलना, Inarticulate जो अपने आप को अच्छे से एक्सप्रेस ना कर पाए, आर्टिकुलेट जो अच्छे से एक्सप्रेस कर ले, Garrulous टॉकेटिव Voluble मतलब होता है बहुत अधिक बोलना, Banal trite cliche hackneyed commonplace मतलब होता है घिसा पिटा जिसमें कुछ नयापन ना हो, Verbose अधिक शब्दों का प्रयोग करना, Voluble अधिक बोलना, Cogent मतलब बहुत ही क्लियर एग्जैक्ट कंपेलिंग रीजंस का देना अपनी आर्गुमेंट को मनाने के लिए, Vociferous बहुत ही पुरजोर तरीके से अपनी बात रखना, Loquacious बहुत अधिक बोलना। इसके अलावा Taciturn Laconic पढ़ लिया हमने। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है टैसिटर्निटी। टैसिटर्निटी मतलब tendency to say, the tendency to not to say much, ज्यादा ना बोलना। टैसिट मतलब निहित अर्थ होना, इंप्लाइड मीनिंग होना, बिना कुछ कहे। रेटिसेंट कम कहना, unwilling to tell people about things. Loquacious अधिक बोलना, सोलिलोक्यू मतलब मोनोलॉग, अकेले बोलने के सेंस में आ जाता है। वेंट्रिलोक्विस्ट इस तरीके का आर्टिस्ट को कहते हैं। कॉलिलोक्यू आम बोलचाल की भाषा में। सरकम लोकेशन घुमा फिरा के अपनी बात को रखना। टैशियो मतलब होता है टू बी साइलेंट, री मतलब अगेन, लोकर मतलब हो जाता है आपका, हाँ, लोका मतलब बोलना, सोलो मतलब अकेले, वेंट्रिस मतलब बेली, और कॉम कॉर इनका मतलब होता है विद टुगेदर, सरकम मतलब अराउंड, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट हो जाता है हमारा लैको, लैकोनिसिटी मतलब ग्रेट इकोनॉमी इन स्पीच, कम शब्दों का जो प्रयोग करता है। कोको Cogent मतलब होता है फोर्सफुली अपनी बात को एक तरीके से मनवाने के लिए कोई अच्छे रीजंस देना। एलोक्वेंट मतलब अच्छा स्पीकर, मैग्निलोक्वेंट मतलब छोटी सी बात को बढ़ा चढ़ा के पेश करना, ग्रैंडिलोक्वेंट मतलब एक तरीके से जो फेंक रहा है, झूठ बोल रहा है, बहुत बढ़ा चढ़ा के बता रहा है। Verbose अधिक शब्दों का प्रयोग, Voluble अधिक शब्दों का प्रयोग, Garrulous टॉकेटिव, मैग्निलोक्वेंट मतलब होता है बहुत अधिक बोलना, बोम्बास्टिक वे में बोलना, मैग्नानिमस उदार हृदय वाला, मैग्नेट अपने क्षेत्र का बड़ा आदमी, मैग्नीफाई छोटी सी चीज को बड़ा करके दिखाना, मैग्निफिसेंट बहुत अच्छे के सेंस में, extremely attractive, impressive way, magnitude is a person of great magnitude, उसकी खास वैल्यू है। मैग्नम ऑपस मतलब होता है अच्छा काम, मैग्नम मतलब एक लार्ज वाइन या फिर लिकर का बॉटल। वर्बल शब्द, शब्दशः, वर्बेटिम शब्दशः अपनी बात को बता, ठीक। अगर आप ये video यूट्यूब पे देख रहे हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो वो भी ज्वाइन कर लीजिए। और अगर आप।
और अगर आप मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो R B learning dot com website पे जाके ढेर सारे मॉक टेस्ट प्रैक्टिस कर सकते हैं। ऑफिसर्स बैच ज्वाइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से कोर्स को परचेस कर सकते हैं। सिर्फ इंग्लिश का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो भी परचेस कर सकते हैं, ऑप्शन वो भी अवेलेबल है। साथ ही साथ अगर आपने इंग्लिश ग्रामर का crash course नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर आप उसे भी देख सकते हैं। ठीक है, तो मिलेंगे अगले video में। आशा करता हूँ जितना मैंने अभी तक पढ़ाया आप सभी को समझ में आया होगा। बार बार मैं एक चीज़ को दोहराता हूँ कि इन सेशंस में जो हमारा मकसद है वो ये है कि आपकी जो ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग है टुवर्ड्स vocabulary वो बेहतर की जाए, आपको समझ में आए कि किस प्रकार आपको वोकैब को अप्रोच करना होता है। रूट वर्ड्स भी कुछ होते हैं, जब भी आप अब जब भी आप Laconic को देखेंगे या Garrulous को देखेंगे या Loquacious को देखेंगे तो you will have a different perspective towards them that you will understand कि इसमें ना एक रूट वर्ड रहा है, उससे ये शब्द बन रहा है। ठीक है, so that's important to understand and इससे काफी ज्यादा वोकैब आपकी तैयार भी हो जाती है। ठीक है, बार बार बहुत सारे तरीकों से जब हम बहुत सारे शब्दों को याद करेंगे तभी हम एग्जाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर हो पाएंगे। ठीक है, तो आशा करता हूँ जितना बताया समझ में आया होगा। मिलेंगे अगले video में, तब तक के लिए good bye, take care and have a very great day ahead. अगर आप मुझे आप इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे आप सिंपली सर्च करिए Aman Trivedi, A M A N T R I V E D I, दो आई एक्स्ट्रा लगा लेना तो मैं आपको मिल जाऊंगा इंस्टाग्राम पे, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, मिलेंगे अगले video में, तब तक के लिए good bye, take care and have a very great day. Thank you so much, bye.